Friends, Welcome to All Examples, I am Rohit, आज हम Mathematics में Differentiability पढ़ेंगी, तो start करते हैं, अब देखिए कोई भी function है, वो Differentiable कब कहलाएगा, जब x equal to a पे उसकी value means उसका right hand, left hand derivative और right hand derivative, अब left hand derivative में क्या है, limit h tends to 0, f, a minus h, minus f by minus of h, वो किसके equal हो, f dash a के equal, f dash मतलब एक बार उसका differentiation, चलिए, सेम ऐसे ही, rhd में, rhd में क्या है, f a plus h, right hand limit, इसलिए a plus h, minus f by h, अब यह negative रहेगा, left में, यह positive value रहेगी, ठीक है, और यह भी किसके equal हो, first derivative के equal हो, f a के, तो वो क्या function कहलाएगा, derivative, differentiable कहलाएगा, ठीक है, अब कुछ formulas देख लेते हैं, जो की काफी important है, और आपको याद रखने पड़ेंगे, जो की quotient solve करने में, आपको मदद मिलेगे, उससे, ठीक है, तो formulas देख लेते हैं, जल्दी से, देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ बहु अगर x की पावर n, अगर x की पावर n में कुछ भी दियाओ, जैसे x की पावर 2, x की पावर 3, कुछ भी दियाओ, ठीक है, उसका formula क्या होता है, n into x की पावर n-1, example के तौर पे, x की पावर 3 दिया हुआ है, तो क्या हो जागा, 3, 3-2, तो x की पावर 2 हो जाएगा, तो 3x स्क 2 का differentiation, तो यह याद रखना है, यह basic formula है, अब यहाँ पर मैंने root x को अपन solve करके भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं चाहूंगा कि आप इनको direct याद रखें, क्योंकि gate में ऐसे question आ जाते हैं, direct, तो आपको solve ना करना पड़े, इस तरह ऐसे की x की पावर 1 by 2 को solve कर रहें, तो वो नहीं, अब direct result याद रखें, कि root x का differentiation क्या होता है, 1 by 2 root x होता है, ठीक है, उसके बाद 1 by x का क्या होता है, minus 1 by x square होता है, log x का क्या होता है, 1 by x होता है, e की power x का क्या होता है, e की power x ही होता है, ठीक है, तो यह आपको याद रखना है, ताकि आप जल्दी से जल्दी question solve कर सके एक्जाम में और accurate याद रखीएगा कोई दिक्कत नहीं है solve करने में हो सकता है गलती हो जाती है इसलिए आप इसको remember कर ले तो ज्यादा बैटर रहाएगा next है a की पावर x क्या होता है a की पावर x log a sin x का क्या होता है cos x होता है cos x का क्या होता है minus sin x होता है 10 x का क्या होता है sec square x होता है sec x का क्या होगा sec x into 10 x होता है अब 1 by root x ठीक है root अपने root x का पड़ा 1 by 2 root x होता है लेकिन ये 1 by root x इसका क्या होता है minus 1 by 2 x into root x sin inverse x का क्या होता है 1 by under root 1 minus x square 10 inverse का क्या होता है 1 by 1 plus x square sin inverse hx का क्या होगा 1 by under root 1 plus x square देखिए दोनों में इतना basic फ़र्फ है sin square x sin inverse x में और sin inverse hx में यहाँ पे minus होता है यहाँ पे plus होता है बागी same रहेगा यह formula बिल्कुल basic formula है और exam में use होंगे तो याद कीजिए और मैं आपको formula बताता हूं देखिए और formula देख लेते हैं अब देखिए यहाँ पे क्या है दो term variable है उनका sum होगा या subtraction होगा तब क्या करेंगे हम दोनों का अलग-अलग क्या करदेंगे differentiation करदेंगे और जैसा अभी होगा sum होगा sum करदेंगे subtraction होगा तो subtraction करदेगे अब देखिए दो variable है उनका into हो रहा है उस case में क्या differentiation कैसे करते हैं first को हम बाहर रखेंगे as it is then second का differentiation तो उनका into plus second को बाहर रखेंगे याने as it is first का differentiation और दोनों को क्या कर रहे हैं आप एड कर रहे हैं third है divide हो रहा है जैसे example के तोर पर x by y ऐसे दिया बुड़ा है इसका differentiation बताई तो क्या करेंगे second को बाहर रखेंगे as it is उसके बाद first का differentiation करेंगे minus first को बाहर रखेंगे second का differentiation करेंगे और total हम divide कर देंगे denominator value से denominator में कुछ भी होगा उससे divide कर देंगे यह था यह जो तीन मैंने बताई हैं काफी important है आपको बिल्कुल याद होने ही चाहिए बिना इसके आप differentiation नहीं कर सकते कोई भी चीज़ का ठीक है उसके बाद यह तीन variable के लिए तीन variable के लिए भी सब same रहेगा बस दो बाहर रहेंगे second का थटका रहेगा फिर दो बाहर रहेंगे जो बचे का उसका फिर दो बाहर रहेंगे उसका इन टू ठीक है अब 19 देख लेते हैं यह important है काफी y equal to sin inverse 2x by 1 by x x square equal to होता है cos inverse 1 minus x square by 1 plus x square 10 inverse 2 by x minus y 1 minus x square अब इसका जब हम ठीक है अब हम कोशन की शुरुवात करते हैं जल्दी से चलिए देखिए कोशन दिया हुआ है y equal to x e power x x e power x और infinity तक किया है अब इसको solve करना हमें ठीक है तो कैसे करेंगे सबसे पहले तो y equal to x x की power देखिए ये फिर से वही आ गया x e power x तो इसका हम y मान सकते हैं उके उसके बाद क्या करेंगे दोनों तरफ log ले लेंगे तो log y equal to log x x की power y तो ये क्या हो जाएगा log y equal to क्या हो जाएगा y log x होगे अब क्या करेंगे दोनों साइट differentiation करतेंगे with respect to x तो क्या हो जाएगा ये 1 by y हो जाएगा log x का मैंने बताया था आपको 1 by x होता है लेकिन यहाँ पे y है तो dy upon dx भी होगा क्योंकि हम x के respect में कर रहे है same अब यहाँ पे two terms वाला लग जाएगा y u into v वाला क्या करेंगे पहले वाले को रखेंगे then second वाले का differentiation log x का क्या होता है 1 by x होता है plus log x into dy upon dx इतना आया अब क्या करेंगे dy upon dx दोनों में है common ले लेते हैं क्या हो जाएगा dy upon dx common आयेगा यहां से ठीक है तो यहां क्या बचेगा one by y और यह left side चल जाएगा क्या हो जाएगा minus log x equal to यहां क्या बचेगा y upon x बचेगा यह आ गया अब आपन को क्या चाहिए dy upon dx के terms में value चाहिए तो इसको इस side ले आएंगे right hand side ले आएंगे तो क्या हो जाएगा y upon x और इसका into कर देंगे क्या हो जाएगा यहीं पर करते हैं into क्या हो जाएगा यह 1 minus y log x by y अब यह जब इस side into होगा तो यहां पर क्या हो जाएगा y square हो जाएगा मेंचे क्या बचेगा 1 minus y log x ओके तो यह क्या हो गया हमारा answer हो गया बस इस type के question आते हैं और आपको 4 option देतेगा बोलेगा इसका differential differentiation क्या होगा ठीक है तो यह question और question देखते हैं चलें next question है x की power y equal to e की power x minus y ठीक है और dy upon dx निकालना है तो solve करते हैं क्या करेंगे इस type के question हो तो आप हमेशा क्या क्या करें लॉक लेने तो log x की power y equal to log e x की power x e की power x minus y ठीक है क्या हो जाएगा यह y log x और यह क्या हो जाएगा x minus y into log e अब log e की value आपको पता है क्या होती है 1 होती है तो क्या बचा y log x equal to x minus y ठीक है अब क्या करेंगे y वाले एक्साइट कर देंगे x वाले एक्साइट कर देंगे तो इधर कर देंगे y log x plus y equal to x यहां गया अब y common ले लेंगे यहां से हम y common लेंगे तो क्या बचेगा यहां पर लेते हैं चल्दी से तो देखिए यहां से हम y common ले लेंगे तो क्या जाएगा यहां से 1 plus log x equal to x अब हम log x 1 plus log x को x के नीचे ले आएंगे तो 1 plus log x अब क्या करेंगे दोनों साइट differentiation करतेंगे तो क्या हो जाएगा d by upon dx और यहां पही क्या लग जाएगा divide वाला रूल ठीक है तो divide वाला रूल क्या था तो चल्लिए हम करते हैं इसका तो क्या करेंगे second वाले को as it is रखेंगे first वाले का differentiation करेंगे तो x का differentiation करेंगे तो क्या आएगा बना जाएगा उसके बाद x को ऐसे ही रखेंगे 1 plus log x का करेंगे ठीक है तो 1 का 0 हो जाएगा log x का हो जाएगा 1 by x आजाएगा और नीचे क्या करेंगे denominator का square तो 1 plus log x का square तो क्या आजाएगा यहांसे 1 plus log x minus 1 1 1 cancel by क्या जाएगा 1 plus log x square ओके तो हमारा answer क्या आजाएगा final log x by 1 plus log x का whole square यह हमारा answer आजाएगा y upon dx ठीक है इस टाइप के question पूछे जाएगे exam में ओकी तो यह हो गए और question देख लेते हैं जल्दी से चलिए एक question देख लेते हैं y equal to sin inverse x upon 1 minus x square दिया है अब बोल रहा है 1 minus x square into y1 minus xy की value क्या होगे इसको solve करते हैं जल्दी से तो सबसे पहले हम क्या करेंगे y यहां पर दोनों साइट square कर देते हैं तो क्या हो जाएगा y square sin inverse x का whole square by 1 minus x square root cancel हो जाएगा अब यह क्या हो जाएगा y square into 1 minus x square equal to sin inverse x का whole square ठीक है अब क्या करेंगे दोनों साइट कर देते हैं तो दोनों साइट करेंगे यहां पर तो वेरिबल वाला इंटू का लग जाएगा तो क्या हो जाएगा फर्स्ट को रखेंगे सेकेंड को करेंगे तो फर्स्ट साइकन का क्या हो जाएगा 2y और dy upon dx को क्या लिख सकते हैं y1 लिख सकते हैं तो यह क्या हो जाएगा 2y into y1 ओकी चलिए इसके बाद राइट हैंड साइड पर क्या होगा होगा sine inverse 2 sine inverse x का क्या होता है one plus one minus one minus x का अब क्या करते हैं चुर्ष का स्कोंति और जाल्दी से अब क्या करते हैं से द्ट morally common लेते, common लेंगे तो क्या बचेगा यहां पर, 1- x square into y1, ठीक है, यह बचेगा, sorry, यहां पर हमने first time का किया, second का भी करना पड़ेगा, तो उसका क्या हो जाएगा, 2 y, sorry, y square तो रहे गई रहेगा, और 7 में, यहां के आएगा, minus 2x आएगा, okay, तो यह, यहां से हमने जब, 2y, common लेने का, तो क्या बचेगा, 1- x square, y1 बचेगा, ठीक है, minus x, y बचेगा, इस वाले टर्म से, x, y बचेगा, यहां पर क्या था, 2 y square, minus 2x था, second term में, equal to क्या हो जाएगा, तो, अब देखे, यह जो value है, question में, देखेगे, किसके equal है, y के equal है, तो, क्या हो जाएगी, 2y, अब 2y, 2y क्या हो जाएगा, cancel हो जाएगा, ठीक है, तो, यहां क्या बचेगा, 0, okay, तो, यहां बचेगा, 0, तो, 1 minus x square into y, 1 minus x, y, यह किसके क्वल आ गया, 0 के क्वल आ जाएगा, okay, चलिए, तो, यह इस टाइप की, कोशन आ जाते हैं, एक्जाम ने, ठीक है, तो, अच्छे से solve पीजिए, और पो सकता है, जित्ता ज्यादा प्रैक्टिस करें, जित्ता ज्यादा आपकी चांसे से, अच्छे solve होने के लिए, और यह वीडियो आपको पसंद आया, तो, प्लीस लाइब करें, शेयर करें, और चैनल जिन्हों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो, प्लीस स जित्ता जो, जित्ता जित्ता जित्त говорить, जित्ता जोओाने जित्ता दित्ता ज्यादाओि मैंट